इस बार हॉटस्टार कुछ ज्यादा ही सीरियस लग रहा है, क्योंकि जिस तरीके के वो ट्रेलर निकाल रहा है वो काफी ज्यादा डार्क और मिस्ट्री टाइप के हो रहे हैं। तो इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं Rudra the edge of darkness web series जो आने वाली है हॉटस्टार के ऊपर। अभी वो बताएंगे कब आएगी, लेकिन उन्हें बताया Coming soon है, disney plus hotstar के ओटीटी प्लेटफॉर्म पर ये आने वाली है। और जो इसके ट्रेलर को देख के पता चल रहा है कि भाई इतनी ज्यादा सीरियसनेस इसके अंदर दिखाई गई है कि मर्डर हो रहे हैं, कुछ बहुत सारे करेक्टर भी हैं इसके अंदर जिनके अंदर कुछ ना कुछ राज छुपे हुए हैं। वैसे इसके अंदर मेन भूमिका में नजर आने वाले हैं अजय देवगन सर। काफी सारे जो हैं एक ऐसे कह सकते हैं कि अब जो है वो ओटीटी की तरफ आ रहे हैं, बड़े बड़े जो कलाकार हैं कि भैया चलो अब ओटीटी की तरफ चलते हैं। तो इसको आप कैसे देखते हो बता देना कि आपको कैसा लगता है। मुझे काफी अच्छी चीज लगी है। तो जैसा ये ट्रेलर देख के पता चलता है कि कहानी भैया बहुत ज्यादा मिस्ट्री है इसके अंदर। बस यही अनुमान लगा सकते हैं कि भाई इसके अंदर कुछ तो है जिसको ये ढूंढ रहे हैं, जिसमें मेरी सुई जाके अटकी वो है अजय देवगन सर, क्योंकि जिस तरीके का करेक्टर जैसे बताया गया है इसके अंदर थोड़ा बहुत देखने को मिला है, मुझे कहीं ना कहीं मेरी तरफ से मुझे शक हो रहा है कि हाँ थोड़ा बहुत ना इन्हीं के पीछे कुछ रोल है, दाल में जो काला मिलेगा अजय देवगन सर का ही पीछे कुछ ना कुछ लॉजिक है, या फिर कहें कि कुछ ना कुछ हाथ है यहाँ पर। तो ये मेरा अनुमान है, आपका अनुमान कुछ और हो सकता है। तो ओवरऑल जो ये ट्रेलर देखकर तो अच्छा लगा, मतलब कि ठीक था, इसके अंदर डार्कनेस है, कुछ मिस्ट्री है, ऐसा हमें लग रहा है। इससे पहले भी एक सीरीज जो थी वो हॉटस्टार ने निकाली थी जिसका नाम था ह्यूमन, और सच में वो भी एक ऐसी ही सीरीज थी, थोड़ी डार्क इसमें दिखाई गई थी, ह्यूमंस के ऊपर ट्रायल हो रहे थे इलीगल मेडिसिन का। तो वो देखने में जब देखा, इसको ट्रेलर देखा था तो वो भी इतना डार्क था, लेकिन जब सीरीज आती है वो एक तरीके से कह सकते हैं कि ऊंची दुकान फीकी पकवान निकली है, उसके अंदर कुछ भी इतना इंटरेस्टिंग नहीं लगा है। आ, उम्मीद करता हूं कि यार ऐसा इसके साथ ना हो, क्योंकि ट्रेलर देखकर काफी अच्छा लगा है मुझे। तो उम्मीद करेंगे कि यार ये जो सीरीज आए अच्छा, मतलब कि अच्छी चीजें लेकर आए, जैसे कि उस सीरीज के अंदर कुछ और ही चीजें लगा दी गई थी, मतलब कि कहानी कहीं और ही घुमा रहे हो, मेन फोकस कहीं और नहीं है, मतलब कि जो मेन फोकस होना चाहिए उसके ऊपर नहीं है, कुछ और ही रिलेशनशिप में घुसेड़े हुए हो, तो वो चीजें ना दिखाएं इस सीरीज के अंदर। तो उम्मीदें तो यही है। अगर आप लोगों ने सीरीज मतलब कि सॉरी इस ये ट्रेलर देखा है फ्री ऑफ कॉस्ट, ये तो देखा ही होगा, तो कमेंट करना कि आप लोगों को कैसा लगा और आप कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं। तो बस आज के लिए इतने रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।